पाट सोड मात्रु रुदै 12 दोस्तों हवे आपने लेखत ना जीवन मिशे परीचय मिलाविये मात्रु रुदै इर रुमान चकने मात्रु प्रेमने व्यक्ते करती व्यारता छे जेना लेखक छे श्री कनैयालाल रामानुज तेमनो जन्म पहली नवेंबर 1938 रोज सुरिंद्र नगर जिल्लाना बढ़वाना गामे थयो हतो तेमनों मृत्यू 26 मी एप्रिल 2002 रोज थयो हतू लेखक श्री कनैयालाल रामानुजे शिक्षक तरीके सेवा अपी हती तेमने सावजनु अपमान, रीच दर्बारमा अग्यार रातो, अपंग तन्नना पण मन्ना नहीं वगेरे जिवा जानीता पुस्तको हाप्या छे 12 दोस्तो, मानाव होई के पशु, मात्रु रुदै तो सौना सर्खा इपंग्तिने द्यानमा राखी ने, लेखके मात्रु रुदै वार्ता मां, माताना रदैना स्नेह भाव रजु करया छे 12 दोस्तो, हवे आपने पाठने समझिये को अवधूत, शो गिर्नार बैठो छे तेनी जटा, जें प्रदेश ना पस्चिमी जंगलोंने लोकोई नाम आप्यू छे, गिर सदियो जुना आ प्रदेश मा वस्ती मालदारी कोमना अत्यारे 139 चिटला नेसडा छे हम्मेशने माटे तेमने काड़ना मुखमा रहवानू, छता पण जाणियों के अजाणियों डर न मड़े सावजना गुगवाटाने दीपडानी लुच्चाई साथे तेमने आ जीवन जजुम्वू पड़े छे क्यारे शुँ बने ते कहफू मुश्किल गणाई आवा बहादूर मालदारियों जीवन नी अनेक वातो छे करमना दादिया नामनो साथेक जुपडानो एक नेस्ट आयर अने काठी कोमना मालदारियों कुटुमनी जहम रहे प्रागण फुटे मालदारियों बेहूं इतलेके 200 अने बीजा माल इतलेके डोरने लई चराववाने उपड़ी जाई छे स्त्री वर्ग घेर रहे 500 बेहूना मेडवेल दूदना दहीने वलोवा इन नाजुक पण मजबुद हातो कामे लागी जाई सांज पड़िये खुटतु बढ़तन मिणमा गीर मा निकड़ी पड़े कोई शहरी स्त्री शौपिंग सेंटर पर खरीदी करवा निकड़े ने तैम अवी आधेर उम्मर नी एक बाई एक सांजे करगठिया मिणमा निकड़ी हरे चारिक वर्णनू बाड़क मा ता तो सुका लाकड़ा मिणती मिणती आगर निकड़ी गई पेलू बाड़क दिमू दिमू फुल्णा चुटतु मानी पाचड पाचड जातु हातु एटला मा तेनी नजर सामेनी बेखड ना पत्थर पर पड़ी। क्या कईक गलूडिया जेवू करतु हलतु हातु। भाड़क ने रस पड़ी गयो। ते पाचड नी बाजू थी बेखड पर चड़ी पेला मास ना लोचा जेवा नवजात शीशुने जोवा लागियो। बच्चु त तेना नाना पग वड़े बेखड उतरवा कोशिश करतु हातु। परंतु उतरातु नहीं। तेथी विचित्र अवाज करतु हातु। बनने एक बिजा सामों आँख परोवी जोई रह्या। ख्षण मां दोस्ती बंदाई गई। पिला मालधारी ना बाड़के तेने वहाल पुर्वक गोद मा तेड़े लिदू। पोताना नवा दोस्तने वहाल थी हात फेरवतो नेस बणी जवाल आग्यो। नवा दोस्त साथे बोडो शिशू काली बोली मा वात करतो हतो। परंतु त्यांज पाचल डणक संब्लानी। मालधारी स्तरी चौकी ओठी। तेने पोत पड़ता मुकी एने दोट मुकी। पोताना रदाई टुकडाने रेडो मुकवा बदल मनो मन पस्ताओ करती हाफडी फाफडी दोडी। परंतु कांट वतावी ज्यां बेखडपा से आवी त्यां तो एने सामेनु द्रश्य जोई। ती जोईने तेने आँखे चक्कर आवी गया। दरती गोड गोड फरती लागी। पोतानों अस्तित्व बुलांतु गाईय। वात एम हती के बेखड़नी बखोल मा सिहने बच्चाने आगला दिवसे जना माप्यो होशे। इटले बै बच्चा बोड मा हाता। एमनु एक बाहर निकड़ी आवेल। सिहन मारणनी त सिहन तुरत ज पोतानी बोड तरफ पोताना वाहल सोयाना रक्षण माटे दोडी आवेली। जयारे पोताना शिशुने पेलो बाळक उठावी जतो जोयो। इटले तेने दूर्थी ज त्राड नाखी हाती। अब आजो पेला मालदारी शिशुनी माता तेना बाळक ना रक् मालदारी स्त्रिये दूर रहे रहे पोताना बाळक ने बगलमा रहेल सिही बाळ ने छोड़ी देवा बुम पाड़ी। पन बाळक हाथ आविलू आउँ अदभुद रमक्डु कैम करी छोड़े। मानो जीव ताणवे चोंटियो। पाचर गुर्काट करती सीमन साम नजी क मालदारी स्त्रिये पोताना बच्चा ने पटाउंता छिल्ली विननती करता जाने के चीज पाड़ी। छोड़ी मुख बेटा एने मुखी दे। सीहन पन बाड़क नी फक्त साथ फूट दूर पाचर पाचर चाली आवती गुर्काट करती हती। तेनी आखों मा अजब परिवर्तान आवी रहूं आतू। मालदारी बाड़के सीह शीशुने पड़तू मेलिय। दोड़ी ने मानी गोदमा बराए गयू। आबाजू पिलू सीह शीशुपन दोड़तू मानी गोदमा चाली गयू। सामे बे माताओ औने वच्चे तेमना बे सीशुओ। गड़ी बे गड़ी बनने माताओ ए आँख मिलावी। मालदारी स्तरी पाचा पगे चाली गहर। तेने पोताना नेसमा रहठान मा जवू हतु। जयारे सीहनने तेना जंगल मा पोतानी बोड मा जवू हतु। बन्ने माताओ पोताना शिशुने लई चाली गई। तेमना खोडिया जुदा जुदा हता। परन्तु शिशु प्रत्यनी मम्ता अने प्रेम्मा कशोज भेद न हतो। मानव होई के पशु। मात्रो रुदैतो सवना सर्खा।